वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल, मैं हूँ दिवया शर्मा आज मैं आपको बताने जारी हूँ कि बाड़ी से बाड़ कॉलेस्टरोल को कैसे दूर करना है ज़रूरी नहीं कि इसकी मेरिसीन ही हमारी बाड़ी पर पूरा असर करती है ये कॉलेस्टरोल की प्राब्लम कुछ ऐसी बनती जा रही है जो हार्ट के लिए बहुत खतरनाक है आप अपनी डाइट में कुछ ऐसी चीजों को शामिल करके जो की बाड़ कॉलेस्टरोल को दूर करती है तो आप cholesterol जैसी बड़ी problem को दूर कर सकती है इसकी medicine lifetime लेने की जरूरत नहीं है आप अपनी diet को change कीजिए और cholesterol की problem को दूर कीजिए सबसे first, सुबह उठकर नीबू पानी पीने वाले लोगों को यानि कि गुनगुने पानी में नीबू और शेहत मिक्स करके पीने वाले लोगों को कभी भी cholesterol की problem नहीं हो सकती second, दिन में जितना जादा, कम से कम, 10 से 12 गिलास पानी जरूर पीजिए cholesterol की problem बेलकुल नहीं होगी इसके इलावा आपने रात को या फिर कभी भी आपने छिलके वाली ही दाल खानी है जिलके वाली दाल, यानि मुंगी की दाल जो होती है जिलके वाली, वो खाने से cholesterol, जो bad cholesterol है वो body से flush out होता है इसके इलावा आपने खाना खाने के 30 minute के बाद soft जरूर खानी है soft खाने से bad cholesterol तूर होता है इसके इलावा दिन में कभी भी अप इस बगोल ले सकते हैं इस बगोल भी बैट कॉलेस्टोर को दूर करता है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है इस बगोल कबज की प्रॉब्रम को भी दूर करने में इसके इलावा रोजाना दिन में दही एक बार जरूर खाईए दही आपने breakfast, lunch या dinner में नहीं लेनी आपने दही खाली वैसे ही दिन में एक बार लेनी है उसमें नमक, चीनी, कुछ भी mix नहीं करना इसके इलावा एक चीज़ और जो heart के लिए बहुत बढ़िया है यानि heart patient ज़रूर ले वो है लोकी का juice लोकी का juice पीने से heart attack कभी नहीं आता high BP की problem कभी नहीं होगी और इसके इलावा bad cholesterol कभी नहीं बढ़ सकता आप रोजाना एक गिलास लोकी का juice खाली पेट ज़रूर लीजिए दिन में कभी भी खाली पेट फील करें तब आप इसे ले सकते हैं जब समर होगा तो अकेला आप लोकी का juice देजिए विंटर में आप इसमें दो चुटकी काली मिर्च ज़रूर मिक्स कर लेना क्योंकि इसकी तहसीर थोड़ी ठंडी होती है और जब ठंड में ये खराब नहीं करें इसलिए इसके लाव आपने योगासन ज्रूर करना है वो योगासन है सूर्य नमस्कार सूर्य नमस्कार को करने से body's से toxins बाहर निकलते हैं जो cholesterol है bad cholesterol बाहर होता है आपको lifetime इस cholesterol की medicine लेनी की ज़रूरत नहीं बढ़ेगी ये थी खास information उनके लिए जिनको भी cholesterol जिनका bad cholesterol बढ़ता है और वो इस चीज़ को ज़रूर follow करें यह information आपको कैसी लगी प्लीज अपने comments के दोरा ज़रूर बताईएगा अगर आपको यह video अच्छी लगी है तो आप like ज़रूर करिए और अपने friends के साथ ज़रूर share करिएगा अगर अब तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए ताकि मेरी आने वाले videos के information उसके updates पर आपको मिलते रहें मिलते हैं next video में तब तक के लिए good bye